चलिए आज बनाते हैं माँ channe ki dal। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, हफ्ते में एक बार ज़रूर बनती है। तो मैं ये कैसे बनाती हूँ दाल, यहाँ मैंने ली है माँ channe ki dal जो स्प्लिट दाल होती है और वन फोर्थ कप channe ki dal। इन दोनों दालों को मिक्स करके अच्छे से वॉश करना है और पानी डालकर कम से कम आधे घंटे के लिए सोक करके रख देना है। इससे तो क्या होगा, एक तो दाल बड़ी जल्दी पक जाएगी और जो न्यूट्रिशियस वैल्यू होती है ना दाल की, वो बहुत अच्छी इसमें उभर के आती है। तो अब ये मैं दाल मैंने डाल दी है प्रेशर कुकर में और साथ में डाली है हींग, जीरा, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। मैंने यहाँ पे इस तरह से कूट कर डाला है ताकि मुंह में भी ना आए और लेकिन इसका फ्लेवर खूब आए हमारी दाल में। लीजिए जी, ये भी डाल देते हैं। साथ में थोड़ी सी हल्दी है, नमक है, तीन गुना पानी, जितनी दाल है उसका तीन गुना पानी डालेंगे और डालेंगे एक से दो चम्मच देसी घी। लिड बंद कीजिए और तीन से चार विसल मीडियम फ्लेम पर प्रेशर रिलीज़ होने तक इसे पकने देंगे। अब तड़के में डालेंगे हम देसी घी, साथ में हींग, जीरा, अदरक, लहसुन और चॉप करा हुआ प्याज, ये सब मैंने इकट्ठे डाल दिया है। अब इसे सुनहरा होने तक भून लेंगे बहुत अच्छे से। तब तक उधर देख लेते हैं हमारी दाल भी पक चुकी है, प्रेशर रिलीज़ हो गया है। अब देखिए दाल बहुत अच्छे से गल चुकी है लेकिन घुली नहीं है, अलग-अलग है। इसके लिए हमें क्या करना है, ये जो हमने कड़छी ली है ना, इसकी बैक साइड से या आप घोटनी से अब इसे अच्छे से ना इस तरह से चला लीजिए ताकि जो दाल है थोड़ी सी मैश होके एकदम अच्छे से creamy टेक्सचर में आ जाएगी। ये देखिए इस तरह से अभी दाल मैंने सिम पर रख दी है ताकि ये घुलती रहे, लेकिन इधर हमारे प्याज भी सुनहरे हो चुके हैं। साथ में अब मैंने डाल दिया है टमाटर चॉप करके और थोड़ा सा नमक। नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि दाल में भी डाला था। अब इसे टमाटर तब तक हम भूनेंगे जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। टमाटर जब भी तड़के में डालते हैं ना, बड़ा अच्छा एक फ्लेवर आता है। ये देखिए दाल भी हमारी थोड़ी सी घुलनी तैयार हो गई है। तो ये जो तड़का हमारा बन चुका है, अब थोड़ी सी दाल डालेंगे हम तड़के में, दो से तीन कड़छी में तड़के में इस तरह से डाल देती हूँ। इससे क्या होता है, एक तो तड़का ना बहुत अच्छा बनता है और जब वापस हम ये पूरा का पूरा तड़का हमारे प्रेशर कुकर में डालेंगे ना, तो एकदम से creamy टेक्सचर हो जाता है और तड़का बहुत अच्छे से दाल में मिक्स हो जाता है। ये देखिए आप देख रहे हो ना कैसे एकदम से गाढ़ी होती जा रही, creamy होती जा रही है। तो यही सेम हमारे इस दाल को बहुत अच्छा फ्लेवर देने वाला है। लीजिए जी, अब ये हो गई गाढ़ी, एकदम से टमाटर भी मैश हो चुके हैं। अब ये डाल देंगे तड़का हाँ हम सीधा हमारे प्रेशर कुकर में। ये देखिए अभी आप देख रहे हो कड़छी में बहुत कुछ लगा हुआ है, तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी जिसे हम गर्म करेंगे, फिर ये गर्म पानी डाल देंगे हम दाल में। इससे तो हमारा ये जो पैन है वो भी क्लीन हो गया और दाल थोड़ी गाढ़ी भी लग रही थी वो भी सेट हो जाएगी। अब इसे हम आराम से रिझने देंगे, पकने देंगे लो फ्लेम पर, ताकि अच्छी सी creamy सी दाल बनके तैयार हो। तब तक मैजिकल तड़का तैयार करते हैं। यहाँ पैन में देसी घी डाला है, साथ में हम डालेंगे हींग, जीरा, ये तो बहुत ज़रूरी है आप कोई भी दाल बना रहे हैं। साथ में मैंने गार्लिक पाउडर डाला है, आप यहाँ पर होल गार्लिक भी डालो, साथ में कसूरी मेथी और थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च, लेकिन गैस बंद करके। लो जी, ये तो हो गया मैजिकल तड़का। अब ये पोर करेंगे हम हमारे सर्विंग बोल में। दाल को सर्विंग बोल में सर्व कीजिए और ऊपर डालिए बढ़िया सा मज़ेदार सा तड़का। देखिए बहुत सिंपल रेसिपी है, लेकिन छोटी-छोटी सी वेज हैं, जैसे मैंने दाल बनाई है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ऊपर देसी घी डालना कंपलसरी है। वीडियो अच्छी लगी है लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।